हाई फिरेंट्स वेल्कम बेक टू एजुकेस्टन इंडिया तो आज के सिड़ों बात करने वाले हैं आरपियस सेकंड ग्रेड एक्जाम के बारे में दोस्तों सेकंड ग्रेड की एक्जाम को लेकर एक बड़ी खबर आ रहे हैं कि एक्जाम डेटे वो चेंज हो जाएगी क्यो हाँ पर देखी दोस्तों कुछ है एक्जाम डेटे वह सेम आ गई यह दिन दो दिन सेम आ गए हैं और इसी वरते से बताए जा रहा है कि आरपी सेकंड के एक्जाम है वह चैंज कर दिये जाएगा तोस्तों मैं यह सारी जानकर आपको दूंगा दोस्तों तो बने रही है सु स्वीडियो को स्टार्ट दोस्तों जयल पर है रही कि जो पढटी निकलिए उसके भी एक्जाम है एक्जाम ही एक्जाम टीच से 2 सक्टूंबर से दो नौमबर के मत्य हैं तो दोस्तो जो एक्जाम है वह कुछ दो दिन सेम आ रहे हैं और इसी वज़े से बता जा रहा हैं कि एक्जाम डेट परिवर्तित होगा लेकिन दोस्तो मैं आपको बता दूं तो सेकंड ग्रेट का एक्जाम डेट परिवर्तित नहीं होने वाला क्योंकि दोस्तो हमारी जो एक्जाम थी, वहाँ पहले ही सम्भावित, जबकि जेल प्रहरी की एक्जाम डेट है, वहाँ कल हिस हुई हैं सम्भावित, इसी वदन से दोस्तो हम कह सकते हैं कि सैकन्ड ग्रेड की जो एक्जाम है, वह चंद नहीं होगी, और आप बिल्कुल से दो नूमबर के में दिये दोस्तों तो आपका एक्जाम अब नजदीक आ चुका है और आप जल से जल अपनी तयारी पूरी करें और रिवाइज भी करें एक और फिर से ताकि आपका पूरा कॉर्स कंप्लीट हो दोस्तों तो यहां पर हमारी बरती की एक्जाम डेट चेंज नहीं होने वाले बिल्कुल भी नहीं होने वाले दोस्तों 100% मैं यह कह सकता हूँ कि हमारी डेट वही की वही रहेगी जो पहले थी 28 सेक्टूमबर से 2 नूमबर और जेल परहरी भरती की बात रही तो जेल परहरी भरती की एक्जाम डेट चेंज हो सकती है दोस्तों 50% चांस वाला वही रहेगा दोस्तों जो पहला एक्जाम डेट थी वही रहने वाली दोस्तों तो आप निश्चित हो जाईए कि हमारी एक्जाम डेट चंज नहीं होने वाली दोस्तों दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए और स्वेर करना ना भूलें और इस वीडियो को देखने के लिए